नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को नरसिंह जयंती मनाई जाती है। इस दिन वैष्णव संप्रदाय के लोग भगवान श्री हरि विष्णु के नरसिंह अवतार की विधि पूर्वक पूजा करते हैं। इस वर्ष नरसिंह जयंती 25 मई मंगलवार के दिन मनाई जा रही है और नरसिंह जयंती के दिन भगवान नरसिंह की पूजा करने से व्यक्ति को निर्भयता और सुरक्षा प्राप्त होता है और व्यक्ति के शत्रु विरोधी खुद ब खुद हट जाते हैं। तो नरसिंह जयंती के जो तिथि है, मुहूर्त है, आइए हम जानते हैं विस्तार से। तो 24 मई की देर रात करीब बारह बजकर ग्यारह मिनट पर ही चतुर्दशी तिथि लग जाएगी और समापन होगा 25 मई की रात आठ बजकर उनतीस मिनट पर। और उदया तिथि चूंकि 25 मई को है, इसीलिए नरसिंह जयंती 25 मई को मनाई जाएगी। अब नरसिंह जयंती का जो लोग व्रत करते हैं उनको 26 मई की सुबह छः बजकर एक मिनट के बाद पारण कर व्रत को पूर्ण करना है। याद रखिए, अगर आप व्रत रख रहे हैं तो छः बजकर एक मिनट के बाद आपको पारना करना है। कैसे करेंगे पूजा? देखिए, भगवान नरसिंह की शाम के समय पूजा होती है, दो घंटे अड़तीस मिनट का समय है। तो 25 मई को शाम चार बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर अड़तीस मिनट तक के बीच आप भगवान नरसिंह की पूजा कर लीजिएगा। शाम की पूजा का समय इसलिए है क्योंकि भगवान नरसिंह ने असुर राज हिरण्यकश्यप का वध करने के लिए दिन ढलने यानी कि शाम का वक्त चुना था, जो ना दिन हो ना रात हो, यानी गोधूली बेला। तो इस समय ही उन्होंने नरसिंह का अवतार लिया था। असुर राज हिरण्यकश्यप स्वयं को भगवान मानता था और अपनी प्रजा को स्वयं की पूजा करने के लिए प्रताड़ित भी करता था। लेकिन उनका पुत्र प्रहलाद विष्णु भक्त था और उसने कई यातनाएं झेलने के बाद भी भगवान विष्णु की आराधना करनी नहीं छोड़ी। अब हिरण्यकश्यप को वरदान प्राप्त था कि उसे ना तो मनुष्य और ना ही पशु मार सकता है, ना घर के अंदर ना घर के बाहर मारा जा सकता है, न दिन में न रात में उसका वध हो सकता है, ना अस्त्र से मरेगा न शस्त्र से मरेगा, ना ही आकाश में मरेगा न धरती पर मरेगा। तो इतने सारे वरदान था और भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए भगवान विष्णु ने दिन और रात के मध्य के समय में आधे मनुष्य आधे सिंह का शरीर धारण किया, नरसिंह अवतार लिया और वे खंबा फाड़कर नरसिंह अवतार में प्रकट हुए और हिरण्यकश्यप को घसीट कर मुख्य दरवाजे के बीच अपने पैरों पर लिटा दिया। अपने शेर जैसे तेज नाखूनों से उनका पेट फाड़कर बंद कर दिया। इस प्रकार से उन्होंने भक्त प्रहलाद की रक्षा की और उस दिन वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि थी, तो हर वर्ष इसी दिन नरसिंह जयंती मनाई जाती है। एक मंत्र है नरसिंह भगवान को प्रसन्न करने का, सामने स्क्रीन पे देखें।
ओम उग्रं वीरं महाविष्णु ज्वलंतम सर्वतोमुख नृसिंहं भीषणं भद्रं मृत्यु मृत्यु नमाम्यहम। एक बार फिर से सुन लें। ओम उग्रं वीरं महाविष्णु ज्वलंतं सर्वतोन्मुखम नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्यु मृत्यु नमाम्यहम। ये भगवान नरसिंह का मंत्र है और चूँकि मंगलवार के दिन मनाई जाएगी तो आप पूजा पाठ कैसे करेंगे? देखिए, आप नित्य कर्मों से निवृत्त होकर तिल, गोमूत्र, मिट्टी, आंवले को शरीर पर मलकर शुद्ध जल से स्नान करें, पूजा स्थान को साफ करें, भगवान नरसिंह की फोटो लगाएं और फिर उनके सामने दीपक जलाएं। प्रसाद के रूप में लाल पुष्प अर्पित करें। अपनी मनोकामना का ध्यान करते हुए उनके मंत्रों का जप करना है और भगवान नरसिंह के मंत्रों का जप मध्य रात्रि में अगर करें तो सर्वोत्तम होगा। इस दिन आप फल खा सकते हैं और अगले दिन जब आप पारण करेंगे, गरीब को अन्न वस्त्र वगैरह देकर आप आ, अपना व्रत पूर्ण आप कीजिए। देखिए, इनकी पूजा करने से पापों से मुक्ति हो मिलती है, भय का नाश होता है, संकटों से रक्षा होती है, शत्रु विरोधी समाप्त हो जाते हैं। क्योंकि इस दिन मंगलवार का दिन है तो हनुमान जी की भी विशेष विधान से पूजा होगी। तो हनुमान जी की जब आप पूजा करेंगे, अगर आपके लिए संभव हो तो गुड़ और चने का भोग लगाइएगा, लाल पुष्प अर्पित करें। अगर कोई विशेष मनोकामना हो तो हनुमान जी को तुलसी के पत्तों की माला बनाकर अर्पित करें, नहीं तो आप चाहें तो पीपल के पत्ते की माला बनाकर भी अर्पित कर सकते हैं। आपके पास ये सी सभी चीज़ें नहीं है तो लड्डू वगैरह है तो उसी का भोग लगा ले। वैसे तो हनुमान जी बस भाव के ही भूखे हैं, तमाम देवी देवता, दिल से कीजिएगा। और इसके बाद हनुमान जी को अगर आप पुरुष हैं तो सिंदूर और घी या चमेली का तेल मिक्स करके उनके शरीर पर लेप करें, जिसको हम चोला चढ़ाना कहते हैं। जो महिलाएं हैं वो लाल पुष्प अर्पित करेंगी, वो हनुमान जी को नहीं टच करेंगी। इस दिन तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं। जीवन में अगर धन की मुश्किलें बहुत ज़्यादा परेशान करे, आपको लगे कि जैसे सब कुछ खोने को है, तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। आपके जो हनुमान जी है ना, उनके पास के मंदिर में जाइए और जाने के समय आपको हनुमान जी के मंदिर में जब जाइएगा तो अगर आपके जीवन में धन की बहुत मुश्किल है तब पान का बीड़ा अर्पित कीजिएगा। और अगर आपको लगे कि चारों तरफ से आप संकटों में घिर गए हैं तो पास के किसी भी भगवान के मंदिर में जाएं, सिंदूर घी मिक्स करके कटोरी में थोड़ा सा लेकर जाएं और मंदिर के दीवार पर उल्टा स्वस्तिक बना दें। याद रखिए, उल्टा स्वस्तिक। और अपनी मन्नत कहिए, भगवान को प्रणाम कीजिए, अपने घर आ जाइए। कुछ ही दिनों में, अमूमन चालीस दिनों के अंदर मन्नत पूरी हो जाती है। जब मन्नत पूरी हो जाए तब उसी मंदिर में जाएं और जाकर।
एक सीधा स्वस्तिक बना दें और चले आए। आपकी मन्नत पूरी हो गई है तो आप चाहें तो जो भी भगवान के मंदिर में बनाया वहाँ जाकर जल फूल अर्पित कर सकते हैं। क्योंकि मंगलवार का दिन है तो जब आप दीपक जलाइएगा, हनुमान जी की आरती कीजिएगा तो दीपक में दो लौंग डालकर ही आरती आरती कीजिएगा। वैसे ये दीपक तेल का हो तो अच्छा है, सरसों के तेल का। और दूसरी बात, अगर आप घर में भी करते हैं तो कपूर भी जलाइए तो भी आप उसमें लौंग डालकर ही आरती कीजिएगा, पूरे घर में दिखाइए, क्योंकि इससे एक तो नरसिंह भगवान का आशीर्वाद मिल रहा है, घर परिवार में शत्रु विरोधी आपके शांत हो जाएंगे, आपको चाहकर भी परेशान नहीं करेंगे, और दूसरा जीवन में खुशियाँ आएंगी। तो ये प्रयोग आप ज़रूर करें। दूसरी बात, रात में एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा, क्योंकि आधी रात में नरसिंह भगवान के मंत्र जप कर सकते हैं, वैसे आप चाहे तो हनुमान चालीसा भी पढ़ सकते हैं। अगर जीवन में बहुत कर्ज हो गए हैं तब 11 से 1 बजे के बीच रात के समय आप एक छोटा सा काम करें, हनुमान जी के सामने बैठ जाइए, नहा हुआ कर फ्रेश कपड़े पहनकर उनके सामने घी का दिया जलाएं और फिर 11 बार हनुमान चालीसा पढ़ें। तीन मंगलवार लगातार करें, कर्ज से मुक्ति पाने के आपको मार्ग मिल जाएंगे। और अगर जीवन में धन की बहुत मुश्किल हो तब एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा में एक लौंग रख कर लक्ष्मी जी के ध्यान करते हुए उसको बांध कर अपने पर्स में रख लें। इससे एक तो आप शत्रु विरोधियों से बचे रहेंगे और दूसरा आपके जीवन में आपके पर्स में धन की कमी नहीं होगी। बहुत सिंपल है मनाना, आप इसको मनाइए और हनुमान जी के साथ साथ भगवान नरसिंह का भी आशीर्वाद मिलेगा, शत्रु विरोधियों से मुक्ति मिलेगी आपको, और नरसिंह भगवान सबकी रक्षा करते हैं। वैसे उनका आशीर्वाद पूरे साल में एक बार लेने का आ, मौका आया है तो इस मौके को मत छोड़िएगा। हम आपसे विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स का भी इंतज़ार रहेगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।